हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि python के डेटा टाइप्स में हमने लास्ट क्लास में देखा था कि डेटा टाइप्स होता क्या है, कौन कौन से होते हैं, जिसमें से हमने कुछ डेटा टाइप्स का जो प्रैक्टिकल है वो देखा था। आज हम उसमें से जो बचे हुए थे उन डेटा टाइप्स के यहाँ पे पार्ट 2 में देखेंगे, और जिसमें सबसे पहले हम उनकी थ्योरी को समझेंगे, उनका एक स्ट्रक्चर समझेंगे, इसके बाद उन्हें प्रैक्टिकल करके भी यहाँ पे देखेंगे। तो आइए सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट डेटा टाइप्स कौन सा था। तो नेक्स्ट यहाँ पे आता है टपल डेटा टाइप। तो टपल डेटा टाइप में यहाँ पे क्या होता है कि ये लिस्ट डेटा टाइप से ज़्यादा आइटम्स को स्टोर करवाता है। लिस्ट में क्या होता है, अपन कुछ ही डेटा जो वैल्यू है कुछ ही डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर करवा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये मल्टीपल डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर करवाता है। और इसमें क्या होता है कि जो भी आइटम्स होते हैं उनको कॉमा से सेपरेट किया जाता है, यानी एक डेटा टाइप की वैल्यू रहेगी या एक एलिमेंट रहेगा, उसके बाद कॉमा करेंगे फिर सेकेंड एलिमेंट रहेगा। और साथ ही क्या होता है कि इसको पैरेंथेसिस के अंदर लिखा जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि python के अंदर हमें डेटा टाइप डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती है। तो python समझता कैसे है, तो वो हमने बताया था लास्ट क्लास में कि python आपके डेटा लिखने के बेस पे वो समझता है कि आप किस टाइप का डेटा लिख रहे हो। तो इसके लिए क्या होता है कि यहाँ पे जैसे अपन लिस्ट बनाते हैं और डिक्शनरी बनाएंगे, टपल्स बनाएंगे, तो इनको क्या होता है कि पर्टिकुलर ब्रैकेट्स का यूज करना पड़ता है, यानी हमें कहीं पे डिफाइन नहीं करना पड़ता कि ये सेट है या ये लिस्ट है या टपल है, वो हमें डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती है। सिर्फ आप उसका क्या करते हैं, स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो ऑटोमेटिक जो python का कंपाइलर है वो डिटेक्ट कर लेता है। तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे, टपल में डेटा के लिए पैरेंथेसिस का यूज करेंगे। इसके साथ ही इसमें क्या होता है कि ये एक इम्यूटेबल डेटा टाइप है। अब इम्यूटेबल डेटा टाइप क्या होता है, तो इसमें क्या है, लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था इसके बारे में कि इसमें जो भी डेटा है उसे अपन चेंज कर सकते हैं। साथ ही क्या होता है कि ये आप क्या होता है, लिस्ट जो डेटा टाइप था उससे यहाँ पे फास्ट होता है। अब इसके बाद आता है अगर इसके कोड को समझे तो कोड में आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, टपल एक वेरिएबल लिया। आप टपल की जगह टी ले सकते हैं या XYZ कुछ भी लेना है आपको, यहाँ पे नाम डिफाइन करना है। अब ऐसा नहीं हमने टपल लिख दिया तो ये टपल ही है, तो हम क्या कोई भी वेरिएबल लेंगे और इसके बाद यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज करके वैल्यू को असाइन करेंगे। तो असाइन कैसे करना है आपको, पैरेंथेसिस होता है या ब्रैकेट्स जो होते हैं उनके अंदर वैल्यू को स्टोर करवाएंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया, इंटीजर वैल्यू ली, इसके बाद हमने यहाँ पे स्ट्रिंग लिया, फिर फ्लोट ले रहे हैं, इसके बाद फिर यहाँ पे आपका टपल ले रहे हैं। तो अपन क्या कर रहे हैं, एक ही टपल के अंदर मल्टीपल डेटा टाइप्स को यहाँ पे स्टोर करवा रहे हैं।
इसके बाद आता है अगर इसको प्रिंट करना है तो आप देखेंगे हम सिंपल सा क्या कर रहे हैं, प्रिंट फंक्शन का यूज कर रहे हैं और उसमें हमने जो वेरिएबल का नाम था, तो यहाँ पे टपल है तो हमने टपल लिखा है। आप अगर यहाँ पे ABCD कुछ भी लेते हैं तो उसका नाम यहाँ पे देना है। अब आता है कि अगर आपको पता करना है कि ये जो वैल्यू स्टोर हुई है इसका टाइप क्या है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टाइप जो फंक्शन है इसका यूज करना पड़ेगा और टाइप फंक्शन के अंदर आपको उस वेरिएबल का नाम लिखना है। तो जैसे आप इतना करते हैं तो आपका इसका आउटपुट आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको पूरा आउटपुट मिलेगा और इसके बाद ही क्या होता है, लास्ट में आपको टाइप भी बताएगा। फिर आता है कि आपको यहाँ पे आउटपुट चाहिए तो आउटपुट के लिए दूसरा भी तरीका है। इसके लिए आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फॉर लूप का यूज कर सकते हैं। और फॉर लूप का यूज करने का यहाँ पे जो तरीका है वो थोड़ा अलग है। इसमें फॉर I in tuple, यानी टपल के अंदर जो भी एलिमेंट्स है उन्हें एक एक करके हम कहाँ स्टोर करवाएंगे, आई में। और इसके बाद फिर हम इस आई को यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं। तो आपका जो आउटपुट है वो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे प्रिंट होगा। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट 1 प्रिंट हुआ, फिर हेलो, फिर 5.6, फिर जो नेक्स्ट एलिमेंट था वो प्रिंट हो गया। तो इस तरह से क्या है यहाँ पे डेटा प्रिंट करते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि आप इंडेक्स का यूज करके या जो इंडेक्स है इसका यूज करके आप क्या यहाँ पे वैल्यू को प्रिंट नहीं करवा सकते हैं। साथ ही क्या होता है कि अगर आप चेंज करना चाहें, जैसे हम चाहते हैं कि इंडेक्स नंबर 0 पे यानी जहाँ पे 1 लिखा हुआ है इसको चेंज करके कोई दूसरी वैल्यू स्टोर करवा दें, तो वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता है। तो इसके लिए अपन आगे देखते हैं, नेक्स्ट स्टेप पे आएंगे। तो इसमें आपका आता है क्रिएटिंग टपल इन python. तो python के अंदर टपल को कैसे क्रिएट करेंगे, तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे 4 टाइप हैं। पहला आपका आता है इंटीजर टपल, दूसरा है आपका फ्लोट टपल, नेक्स्ट आएगा मिक्स्ड डेटा टाइप और लास्ट आता है नेस्टेड टपल। अब इसमें क्या होता है कि लास्ट में आप सेमी कॉलन चाहें तो लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते। अगर नहीं लगाते हैं तो आपका प्रोग्राम फिर भी वर्क करता है। अब सबसे पहले टपल में हमने क्या किया कि पहले वाले में हमने टोटल इंटीजर स्टोर करवा दिया, तो ये आपका इंटीजर टपल बनेगा। फिर आता है आपका, हमने सेकेंड में पॉइंट की वैल्यू स्टोर करवाई, तो इसे अपन क्या बोलते हैं, फ्लोट टपल बोलते हैं। नेक्स्ट में हम क्या कर रहे हैं, नंबर्स इंटीजर भी ले रहे हैं, स्ट्रिंग भी ले रहे हैं और फ्लोट भी ले रहे हैं, तो इस कंडीशन में इसे मिक्स्ड डेटा टाइप बोला जाता है। फिर इसके बाद आपका आता है यहाँ पे नेस्टेड टपल, यानी टपल के अंदर अपन टपल क्रिएट कर रहे हैं। पहले तो अपन ने टपल के अंदर 1 2 दोनों इंटीजर टाइप स्टोर करवाए और उसके अंदर अपन क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट टपल क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिर हमने टपल क्रिएट किया और इसके बाद 1 2 प्रोवाइड किया, कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो जब अपन टपल के अंदर टपल क्रिएट करते हैं तो उसे बोला जाता है नेस्टेड टपल। तो इस तरह से आप टपल को क्रिएट कर सकते हैं। आप प्रिंट करना है तो आप एक साथ भी जैसे प्रिंट फंक्शन का यूज करके इनका नाम दे सकते हैं, या फॉर लूप का यूज करके इनके अंदर की जो वैल्यू है वो एक एक करके भी प्रिंट करवा सकते हैं।
हालांकि इन चीज़ों को अपन एज अ प्रैक्टिकल समझेंगे, तो यहाँ पे पहले अपन थ्योरी को समझ लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आता है आपका एक्सेसिंग टपल, यानी टपल को अगर जो टपल के आइटम्स हैं उनको एक्सेस करना है, तो एक्सेस आप कैसे करेंगे? यहाँ पे आप प्रिंट फंक्शन के अंदर जो इंडेक्स नंबर होता है उसको पास करेंगे और उसके लिए आपको क्या यूज करना है, ब्रैकेट्स का यूज करना है। अब यहाँ पे आप पैरेंथेसिस का यूज नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे, ब्रैकेट्स का। तो ब्रैकेट्स में क्या होगा, उस पर्टिकुलर इंडेक्स पे जो भी वैल्यू होगी वो वैल्यू आपको यहाँ पे आउटपुट में मिल जाएगी। तो इसे बोला जाता है एक्सेसिंग टपल। नेक्स्ट आते हैं तो एक्सेसिंग नेस्टेड टपल, यानी टपल के अंदर जो टपल बना हुआ उसको, उसकी जो वैल्यू उसको एक्सेस करना है, वो कैसे होगा? तो अभी आपने यहाँ पे पीछे देखा कि हमें क्या करना है, टपल की वैल्यू को एक्सेस करना है। तो हम टपल वेरिएबल का नाम और उसका इंडेक्स नंबर प्रोवाइड करते हैं। लेकिन अगर हम टपल के अंदर जो टपल है उसकी वैल्यू को एक्सेस करना है, तब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले आपको टपल के अंदर का जो इंडेक्स नंबर है वो प्रोवाइड करना है, फिर उसके अंदर जो टपल है उसका इंडेक्स नंबर आपको प्रोवाइड करना है, तब जाके आपको यहाँ पे जो आउटपुट है वो मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आते हैं, इसमें आता है tuple can not change but reassign, यानी इसका मतलब क्या होता है कि जो टपल है इसकी वैल्यू के यहाँ पे चेंज नहीं कर सकते, वैल्यू को हम क्या है चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर चाहें तो उस सेम वेरिएबल पे उसको रीअसाइन कर सकते हैं। यानी टपल नाम से हमने यहाँ पे पहले ये वाली वैल्यू असाइन की थी 1 से लेकर 5 तक, और फिर हम इसको प्रिंट कर रहे हैं। लेकिन बाद में हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो सेम टपल नाम ही रखेंगे और इसके बाद हम क्या कर रहे हैं, इसकी जो वैल्यू है उसको चेंज कर देते हैं। तो अब हम जब प्रिंट करवाएंगे तो इसकी जो चेंज वाली वैल्यू है वो प्रिंट होगी। तो इस तरह से यहाँ पे क्या होता है कि आप वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते हैं, आप चाहें तो उसको रीअसाइन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका डिलीटिंग टपल। तो डिलीटिंग टपल में क्या होता है, इसके लिए यहाँ पे डेल ऑपरेटर का यूज किया जाता है। अब इसमें क्या होगा कि टपल को एक एक आइटम करके डिलीट नहीं किया कर सकते हैं। यानी अगर आप चाहें कि टपल के पर्टिकुलर किसी इंडेक्स नंबर पे की जो वैल्यू है उसको डिलीट करना है, तो वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं होता है। यहाँ पे सिर्फ क्या होगा, आपका पूरा जो टपल का सेट होगा वो आप डिलीट कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। तो यदि आप यहाँ पे ट्राई करते हैं डिलीट करने का, आप ट्राई करेंगे डिलीट टपल ऑफ 0, यानी 0 इंडेक्स नंबर पे जो वैल्यू है वो डिलीट हो जाए, तो इस कंडीशन में आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, एरर मिलेगा। लेकिन अगर आप क्या करते हैं, पूरे टपल को डिलीट करते हैं, हम यहाँ पे डेल और इसके बाद उसका नाम दे देते हैं टपल या XYZ जो भी है वो आपको नाम प्रोवाइड करना है। और इसके बाद जब आप प्रिंट करवाते हैं तो आपको सिर्फ उसका जो टाइप है वो प्रिंट होगा, बाकी इसका जो डेटा है वो प्रिंट नहीं होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये इसकी जो वैल्यू है वो यहाँ से रिमूव हो जाती है।
नेक्स्ट आते हैं अपन, तो यहाँ पे आता है चेक लेंथ, यानी टपल जो आइटम्स हैं उनकी अगर लेंथ चेक करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे, उसके लिए सिंपल सा जो len function होता है, लेंथ फंक्शन है, इसका यूज करना है। तो आपको क्या करना है, आप इसको किसी भी दूसरे वेरिएबल के अंदर स्टोर भी करवा सकते हैं। फिलहाल हम क्या करते हैं, इसको डायरेक्ट प्रिंट करते हैं। तो प्रिंट फंक्शन का हम यहाँ पे यूज करेंगे और इसके बाद यहाँ पे अपन क्या करते हैं, प्रिंट के अंदर len function और इसके बाद उस वेरिएबल का नाम। तो इससे क्या होगा, उस टपल के अंदर जितने भी आइटम्स होंगे उनकी यहाँ पे जो वैल्यू है या लेंथ है वो आपको आउटपुट में मिल जाती है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टपल कॉन्केटनेशन। तो कॉन्केटनेशन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे दो वैल्यू को ऐड करना, जो हमने लास्ट में वेरिएबल में देखा था। तो इसमें क्या होता है, जैसे टपल दिया हुआ है और टपल फर्स्ट टपल है और यहीं पे अपन ने सेकेंड टपल डिफाइन किया और इन दोनों की वैल्यू का क्या है, ऐड करना है, यानी आपस में जोड़ना है। तो इसके लिए आप बीच में क्या करते हैं, प्लस सिंबल का यूज करते हैं। तो ये क्या करता है, दोनों वैल्यू को ऐड करेगा और जब आप इसको प्रिंट करवाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके दोनों टपल की वैल्यू क्या है, यहाँ पे एक साथ प्रिंट हो जाती है। तो इसे बोला जाता है टपल कॉन्केटनेशन। अब आप इसमें चाहें तो दो या दो से अधिक, यानी 3, 4, 5 जितने चाहें उतने टपल की वैल्यू को यहाँ पे ऐड करवा सकते हैं। फिर आता है आपका टपल रिपीटेशन, यानी एक टपल की वैल्यू को बार बार रिपीट करना है, तो वो भी आप कर सकते हैं। सिंपल से आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, जितने टाइम्स आपको रिपीट करना है उतने टाइम आपको इसको मल्टीप्लाई करना है। जैसे हमारे ये टपल की वैल्यू है, अब इसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे, एस्टेरिस्क सिंबल का यूज करेंगे या स्टार सिंबल का यूज करेंगे और जितने टाइम इसको रिपीट करवाना है, तो हमें 3 टाइम करवाना है तो हमने 3 लिखा है। तो जब हम इसको प्रिंट करवाएंगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या है, 3 टाइम रिपीट होकर प्रिंट होगी। आपको 5 टाइम करवाना है या 2 टाइम करवाना है तो उस कंडीशन पे आप यहाँ पे इसकी वैल्यू चेंज कर सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे आइटरेटिंग टपल। तो आइटरेटिंग टपल का मतलब होता है कि टपल की वैल्यू को एक एक करके एक्सेस करना या प्रिंट करना। तो इस कंडीशन में आपको किसका यूज करना पड़ेगा, फॉर लूप का। तो फॉर लूप आप कैसे लगाओगे, तो इसके लिए आपको फॉर लगाना है और इसके बाद वेरिएबल, यहाँ पे कोई भी एक वेरिएबल ले लेना है। तो हम यहाँ पे आई ले लेते हैं और आई इन, फिर इसके बाद टपल का नाम, तो यहाँ पे टपल का नाम टपल ही रखा हुआ है तो हमने टपल दे दिया। अब क्या होगा, टपल की वैल्यू को जब आई को हम जब प्रिंट करवाएंगे तो ये आई क्या करेगा, टपल की वैल्यू को एक एक करके एक्सेस करेगा। तो यहाँ पे उसके बेस पे आप जो आउटपुट है वो मिल जाएगा, यानी पहले 1 फिर 2 फिर एच फिर 2.8। तो इस तरह से इसे बोला जाता है आइटरेटिंग टपल, यानी टपल की वैल्यू को एक एक करके एक्सेस करना।
तो ये था आपका टपल। तो इसके टपल की जितने भी अपन यहाँ पे टॉपिक्स देखे इन सभी को अपन प्रैक्टिकल में देखेंगे। उससे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं डिक्शनरी। तो डिक्शनरी भी क्या होता है, python का एक डेटा टाइप होता है। अब इस डेटा टाइप में क्या होता है, की और वैल्यू का पेयर्स होते हैं, यानी आपको की भी डिफाइन करनी पड़ती है और उस की में वैल्यू डिफाइन कर असाइन करना पड़ता है। तो हर की की क्या होती है, अलग अलग वैल्यू होती है और इनको अलग करने के लिए कॉमा का यूज किया जाता है। साथ ही क्या है, की में वैल्यू असाइन करनी है तो उसके लिए यहाँ पे क्या होता है, कॉलन साइन का यूज होता है। अब इसके बाद क्या होता है कि डिक्शनरी में जो डेटा होता है या आइटम्स होते हैं उनको करली ब्रेसेस के अंदर लिखा जाता है। जैसा कि हमने बताया कि यहाँ पे python क्या करेगा, सिर्फ लिखने के तरीके से समझता है कि आप कौन से डेटा टाइप की वैल्यू स्टोर करवा रहे हैं। तो जब आप करली ब्रेसेस यहाँ पे लगाते हैं तो इसकी python का कंपाइलर क्या समझेगा कि आप क्या कर रहे हैं, डिक्शनरी टाइप डेटा टाइप की वैल्यू को स्टोर करवा रहे हैं। और इसके साथ ही क्या होता है, ये इम्यूटेबल डेटा टाइप होता है, यानी इसकी जो वैल्यू है उसको अपन यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आता है आपका सोर्स कोड। तो इसके अगर कोड को यहाँ पे समझे तो सबसे पहले हम यहाँ पे डिफाइन किया DICT। अब DICT, XYZ, D जो भी नाम रखना चाहे वो नाम देंगे। और इसके बाद हमने असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज किया और फिर हम यहाँ पे क्या करते हैं, करली ब्रेसेस का यूज करते हैं। अब इस करली ब्रेसेस के अंदर आप देखेंगे आपको दो चीजें मिलेंगी। पहले तो आपको की मिलेगा, इसके बाद आपको उसकी वैल्यू। तो हमने 1 की पे क्या स्टोर करवाया एच, फिर कॉमा करेंगे, 5 की पे स्टोर ई करवाया है, फिर 7 पे हमने एल करवाया है, 8 पे एल, 9 पे 0। तो इस तरह से अलग अलग की पे हमने क्या किया, अलग अलग वैल्यू को स्टोर करवा दिया। अब अगर इसको एक्सेस करना है तो एक्सेस करने के यहाँ पे दो तरीके हैं। पहला क्या है कि आप इसका इंडेक्स नंबर दे सकते हैं। जैसे हम अगर DICT of 5 करते हैं तो इस कंडीशन में क्या 5 इंडेक्स नंबर पे जो भी वैल्यू है वो यहाँ पे क्या होगी, और प्रिंट होगी। तो 5 की में कौन सी वैल्यू स्टोर है, ई, इसलिए हमें आउटपुट क्या मिल रहा है, ई मिल रहा है। ऐसे अपन यहाँ देखिए प्रिंट 9, तो अगर अपन डिक्शनरी ऑफ 9 प्रिंट करवाते हैं तो 9 में कौन सी वैल्यू स्टोर करवाए हमने, 0, तो आउटपुट में क्या मिल रहा है, 0। तो इस तरह से एक एक करके आप की का यूज करके वैल्यू को प्रिंट करवा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे क्या होता है कि जैसे हमने डिक्शनरी को डिफाइन कर दिया, अब हम यहाँ पे इसको डायरेक्ट भी प्रिंट करवा सकते हैं। सिंपल से आपको क्या करना है, प्रिंट, इसके बाद इसका नाम देना है आपको, और इसके साथ ही अगर आप चाहें इसके टाइप को निकालना तो टाइप फंक्शन का यूज करके इसका टाइप भी चेक कर सकते हैं।
इसके साथ ही क्या होता है कि यदि आपको डिक्शनरी के अंदर पर्टिकुलर वैल्यू को प्रिंट करवाना है तो सेम आप की का यूज करके करवा सकते हैं। अभी हमने यहाँ पे क्या किया, डिक्शनरी का यूज किया और उसके अंदर की नंबर देते हैं। ऐसे हमारे पास अगर स्ट्रिंग वैल्यू है तो उस कंडीशन में क्या करना पड़ेगा, उसकी जो की बनती है उसको आपको प्रिंट करवाना। जैसे हम अगर नेम को प्रिंट करवाते हैं तो इसमें क्या होगा, इसका जो नाम है वो प्रिंट होगा। अगर हम कोर्स को करवाएंगे तो इसका जो कोर्स है वो प्रिंट होगा। तो इस तरह से आप इसका आउटपुट निकाल सकते हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं डिक्शनरी में ये आता है यहाँ पे एक्सेसिंग वैल्यू, यानी वैल्यू को एक्सेस करना। तो एक्सेस करने के लिए लिस्ट और टपल में वैल्यू को एक्सेस करने के लिए उनका जो इंडेक्स नंबर है उसका यूज किया जाता है। इसी तरह के और डिक्शनरी में होता है, इसमें अगर किसी वैल्यू को यहाँ पे क्या करना है, एक्सेस करना है, तो उसमें क्या होता है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर की को प्रोवाइड करना पड़ेगा। जब आप स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर की को प्रोवाइड करेंगे तो उसकी जो वैल्यू होगी वो यहाँ पे आपको आउटपुट में मिल जाएगी। तो इसे आप यहाँ पे कोड भी समझ सकते हैं। हमने डिक्शनरी के अंदर अलग अलग की में जो डिफरेंट टाइप की वैल्यू उनको असाइन कर दिया, जैसे name 1, name 1, name 2, name 3, ये तो आपकी की हो गई। और इसमें जो राकेश, रमेश या कमलेश लिखा हुआ ये क्या होती है वैल्यू। तो जब हम नेम 1 या नेम 2 को एक्सेस करेंगे तो इसकी जो वैल्यू है वो हमें आउटपुट में मिल जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट आता है यहाँ पे चेंज डिक्शनरी वैल्यू, यानी डिक्शनरी की जो वैल्यू है उसको चेंज करना है। तो इसको चेंज करने के लिए भी क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे जो की है इसका यूज करना पड़ेगा। तो हमने सिंपल से क्या किया, इसका डिक्शनरी ऑफ नेम यानी नेम 1 में जो वैल्यू है उसको चेंज करके यहाँ पे क्या लिखा है, राकेश। तो राकेश को चेंज करके हम यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, नागेश। तो आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर लिखना है और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको प्रिंट करवाना है। तो जब आप इसको प्रिंट करवाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आउटपुट में आपको क्या मिलेगा, नागेश। जबकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, राकेश। तो आप अगर चाहें तो डिक्शनरी के अंदर की जो वैल्यू है उसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अपन नेक्स्ट आते हैं, तो यहाँ पे चेंज डिक्शनरी की, यानी अभी हम वैल्यू को चेंज कर रहे थे, अब अगर हम चाहें तो इसकी जो की है उसको भी चेंज कर सकते हैं। तो इसकी की को चेंज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें पॉप जो मेथड है इसका यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे डिक्शनरी ऑफ नेम 4, अब हमारे डेटा में कहीं पे नेम 4 नहीं मिलेगा, तो हम जो भी नई की ऐड करवाना चाहते हैं तो उसका नाम देना है और इसके बाद जिसकी जगह आप ऐड करवाना चाहते हैं उसको आप यहाँ से पॉप फंक्शन की मदद से उसको रिमूव करेंगे। जैसे हम नेम 1 को हटा के यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, नेम 4, तो इसके लिए आप कुछ ऐसा स्ट्रक्चर लिखेंगे और जब आप इसको प्रिंट करवाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे आउटपुट में नेम 1 इसमें नहीं मिलेगा। पहले वाला क्या है, बिना चेंज किए तो आपको नेम 1 मिल रहा है, और यहाँ पे नेम 4 नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे आप चेंज करते हैं तो यहाँ पे नेम 1 रिमूव हो जाएगा और आउटपुट में आपको क्या मिलेगा, नेम 4 मिलेगा। और नेम 4 में आप देखेंगे राकेश आ रहा है, जबकि राकेश किसकी वैल्यू है, यहाँ पे नेम 1 की वैल्यू है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, python के अंदर जो की है उसको भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है यहाँ पे ऐड डिक्शनरी एलिमेंट्स, यानी डिक्शनरी में जो एलिमेंट है उनको आप ऐड करवा सकते हैं। ऐड करवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको क्या करना है, की और वैल्यू दोनों का यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम एक डिक्शनरी वेरिएबल लेते हैं, इसके बाद एक की प्रोवाइड करेंगे, न्यू की। हमारे पास तीन की, नेम 1, नेम 2 और नेम 3 है। तो हमने एक नई की ली नेम 4, और इस नेम 4 में एक वैल्यू लेते हैं। और जब हम यहाँ पे इसको प्रिंट करवाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे नेम 1, नेम 2, नेम 3 और नेम 4, तो ये चारों की जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो इस तरह से आप डिक्शनरी के अंदर नए एलिमेंट को भी ऐड करवा सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है डिलीट करना। जो डिक्शनरी के आइटम है उनको आपको डिलीट करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो डेल ऑपरेटर है इसका यूज करना पड़ेगा। तो इसका यूज कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि हम क्या करते हैं, यहाँ पे डेल का यूज करेंगे, इसके बाद इसका नाम देंगे और जिस की की वैल्यू को रिमूव करना है, तो हम यहाँ पे नेम 2 की वैल्यू को रिमूव करना चाहते हैं। तो जैसे हम नेम 2 लिखेंगे और इसके बाद हम इसको प्रिंट करवाएंगे तो आप देखेंगे पहले वाले आउटपुट में आपको नेम 1, नेम 2 और नेम 3 तीनों मिल रहे हैं, लेकिन डिलीट करने के बाद आपको नेम 1 और नेम 3 यही मिल रहा है, नेम 2 आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि नेम 2 को हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, इसको डिलीट कर रहे हैं। तो इस तरह से आप डिक्शनरी के जो आइटम है उनको डिलीट कर सकते हैं। फिर इसमें नेक्स्ट आता है आपका सेट डेटा टाइप। तो हमने यहाँ पे टपल देखा, डिक्शनरी देखा और यहाँ पे लास्ट पे आपका क्या आता है, सेट। तो सेट डेटा टाइप में यहाँ पे क्या होता है कि इसमें एलिमेंट, ये क्या एक एलिमेंट्स का सेट होता है, और इसमें क्या होता है कि नंबर, लेटर या वर्ड कुछ भी डेटा अपन यहाँ पे स्टोर करवा सकते हैं। और इसमें क्या है कि आपका जो नए एलिमेंट है उनको चेंज नहीं किया जा सकता। साथ ही क्या सेट में क्या होता है कि इम्यूटेबल होता है, लेकिन किसी भी मेथड के साथ सेट के एलिमेंट को ऐड या रिमूव किया जा सकता है। अब इम्यूटेबल होता है, इसका मतलब यहाँ पे क्या करेंगे, अपन वैल्यू को चेंज नहीं करवा पाएंगे, लेकिन कुछ मेथड होते हैं जिनका यूज करके अपन ऐड या रिमूव कर सकते हैं।
साथ ही क्या होता है कि इसके अंदर में इंटरसेक्शन, यूनियन, डिफरेंस या सिमेट्रिक जो फंक्शन होते हैं उनको यहाँ पे क्या है परफॉर्म किया जा सकता है। तो हम यहाँ पे इसका जो प्रोग्राम है वो देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे सेट वन नाम हमने दे दिया। अब सेट वन के अंदर अपन क्या कर रहे हैं, वैल्यू को स्टोर करवा रहे हैं और ये स्ट्रिंग टाइप वैल्यू है, रमेश, सुरेश या कमलेश। अब इसको प्रिंट करवाना है तो इसमें अपन क्या करते हैं, फॉर लूप का यूज करते हैं। तो for I in set one, तब आई को अपन यहाँ पे क्या करवाएंगे, प्रिंट। जैसे हम इसको प्रिंट करवाते हैं तो यहाँ पे सुरेश, कमलेश, रमेश तीनों प्रिंट हो जाते हैं। ऐसे अगर अपन यहाँ पे इंटीजर टाइप क्रिएट करते हैं तो इंटीजर टाइप का जो सेट होगा उसको भी यहाँ पे अपन प्रिंट करवाएंगे। और इसके लिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फॉर का यूज कर रहे हैं। तो इसकी जो वैल्यू है 1 3 5 7 8 वो यहाँ पे प्रिंट हो जाती है। तो इस तरह से आप सेट को क्रिएट करके और इसे यहाँ पे आप प्रिंट कर सकते हैं। और सेट क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना है, कर्ली ब्रेसेस का यूज करना है और एलिमेंट्स को अलग करने के लिए बीच में कॉमा का यूज करना होता है। अगर आप क्या कर रहे हैं, स्ट्रिंग यूज करवा रहे हैं तो आपको डबल कोटेशन के अंदर लिखना पड़ेगा, और यदि आप इंटीजर करवा रहे हैं तो आपको सिंपल यहाँ पे टाइप करना है। तो ये था आपका सेट डेटा टाइप। अब इसके अंदर अपन समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे टाइप ऑफ सेट आता है। तो ये दो प्रकार के होते हैं, टू टाइप्स होते हैं, पहला सेट और दूसरा फ्रोजन सेट। तो अपन फिलहाल यहाँ पे सेट को पढ़ेंगे। तो सेट के अंदर सबसे पहला आता है आपका क्रिएट करना। तो क्रिएटिंग सेट में यहाँ पे क्या होगा कि इसको जो एलिमेंट है इनको कर्ली ब्रेसेस के अंदर रखा जाता है, और इसके साथ ही क्या होता है कि जो एलिमेंट है इनको सेपरेट करने के लिए कॉमा का यूज करते हैं। जैसे हमने सेट वन बनाया तो यहाँ पे क्या किया हमने, कर्ली ब्रेसेस का यूज किया और इसके अंदर जो हेलो है इसके अलग अलग कैरेक्टर को हमने कॉमा का यूज करके या सेपरेट करके यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। इसके साथ ही दूसरा जो सेकंड पर्पस है उसको आप क्या कर सकते हैं, सेट टू और सेट ऑफ हेलो। ऐसे ही अपन क्या करेंगे, सेट थ्री, तो इसमें सेट और सेट ऑफ क्या करेंगे, फिर आप हेलो करवा यहाँ पे हेलो स्टोर करवाएंगे। फिर नेक्स्ट आता है सेट फोर, तो इसके अंदर भी सेट फंक्शन का यूज करना है और फिर आप यहाँ पे हेलो को स्टोर करवाएंगे और लास्ट में आप यहाँ पे ब्लैंक सेट करवा सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग टाइप से सेट के अंदर वैल्यू सेट कर सकते हैं। पहले तो आपका ये मेन था और सेट को क्रिएट करने का, और सेट को क्रिएट करने के बाद आप उसके अंदर इन वैल्यूओं को अलग अलग टाइप से स्टोर करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आता है मिक्स्ड डेटा टाइप। तो सेट के अंदर जो मिक्स्ड डेटा टाइप है तो सबसे पहले ये क्या होता है, म्यूटेबल आइटम्स को सपोर्ट नहीं करता।
तो जो भी म्यूटेबल आइटम्स होंगे उनको सपोर्ट नहीं करेगा। तो सेट में जो है यहाँ पे ब्रैकेट्स का यूज करके 1 और 2 ये क्या होते हैं, म्यूटेबल होते हैं। अब इसमें क्या है, आप जैसे देखेंगे हमने सेट क्रिएट किया तो सेट में आपका क्या आता है, 1 h 2.6 1, 2, ये हमने डिफाइन कर दिया। और ये क्या होता है आपका मिक्स डेटा टाइप होता है। और जैसे आप इसको यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट करवाते हैं, तो ये आपको क्या करता है, एरर देता है। अब एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि ये लिस्ट को सपोर्ट नहीं करता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं म्यूटेबल आइटम्स को सपोर्ट नहीं करता है, और जो आपका लिस्ट है वो क्या होता है, म्यूटेबल होता है। जैसे आप क्या करते हैं, यहाँ 1 और 3 को स्टोर करवाते हैं लिस्ट टाइप को, तो ये यहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा, इसलिए आपको क्या देगा, एरर देगा। और जैसे आप इसको रिमूव करते हैं, सेट में टपल का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि सेट और टपल ये इम्यूटेबल होते हैं, यानी सेट और टपल दोनों डेटा टाइप क्या है, इम्यूटेबल है। इम्यूटेबल डेटा टाइप की जो वैल्यू होगी उसको हम स्टोर करवा सकते हैं। तो हम लिस्ट की जगह अगर टपल को यहाँ पे स्टोर करवाते हैं तो ये स्टोर हो जाएगा। तो यहाँ पे दो आपको याद रखना है कि सेट के अंदर अपन क्या है, जो टपल है ये आपका लिस्ट है, इसको आप स्टोर नहीं करवा सकते हैं। जबकि यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर हमारे पास टपल है तो टपल को सेट के अंदर स्टोर करवा सकते हैं। फिर आता है एम्प्टी सेट। तो एम्प्टी सेट में क्या होगा, आपको सिंपल सा करली ब्रेसेस लगाना है, और करली ब्रेसेस लगाने के बाद जब आप इसका प्रिंट करवाओगे तो आपका ब्लैंक ही आएगा। और अगर टाइप चेक करना है तो आप देखेंगे जब जैसे आप इसको टाइप निकालते हो, टाइप आपका यहाँ पे क्या आता है, डिक्शनरी आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे डेफिनेशन में कि सेट के एलिमेंट को करली ब्रेसेस में लिखा जाता है, लेकिन अगर एम्प्टी करली ब्रेसेस का इस्तेमाल किया जाता है तो वो डिक्शनरी टाइप का हो जाता है। और एम्प्टी सेट के लिए एम्प्टी सेट फंक्शन को देना पड़ता है। यानी आप क्या करते हैं, यदि सेट को डिफाइन करते हैं तो डिफाइन करने के लिए तो हम करली ब्रेसेस यूज करते हैं, लेकिन अगर आप उसको ब्लैंक करते हैं और फिर उसको प्रिंट करवाते हैं तो यहाँ पे उसका जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, उसके टाइप आपको डिक्शनरी मिलेगा। लेकिन इसको आपको क्या करना है, सेट टाइप ही करना है। तो आप देखेंगे सेट 2 इक्वल टू हमने सेट ऑफ का यूज किया है, और सेट पैरेंथेसिस सिंबल का जब यूज करेंगे और इसको हम प्रिंट करवाएंगे तो इसका टाइप यहाँ पे क्या मिलेगा, हमें सेट मिलेगा। तो इस तरह से आप एम्प्टी सेट क्रिएट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है इसमें रिमूविंग डुप्लीकेट एलिमेंट। तो सेट क्या करता है कि डुप्लीकेट जो एलिमेंट्स होते हैं उनको यहाँ पे ऑटोमेटिक रिमूव करता है। यानी यदि आप क्या करते हैं, यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू को स्टोर करवाते हैं तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक रिमूव कर देगा। तो जैसे हमने यहाँ पे देख, आप एग्जांपल में देख सकते हैं, सेट में हमने क्या किया, हेलो को स्टोर करवाया। अब हेलो में क्या होता है कि एल ये दो बार रिपीट होता है, तो इस कंडीशन में ये क्या करता है, एल को यहाँ एक एल को रिमूव कर देगा, तो सिर्फ जो यूनिक वैल्यू होगी उसी को ये यहाँ पे प्रिंट करवाता है।
फिर नेक्स्ट आता है try to changing set element. तो यदि आप क्या करते हैं यहाँ पे सेट में एलिमेंट की वैल्यू इंडेक्स से चेंज नहीं की जा सकती है, क्योंकि ये क्या करता है, इंडेक्सिंग को सपोर्ट नहीं करता है। यदि आप यहाँ पे इसको चेंज करने का ट्राई करते हैं तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, एरर मिलेगा। नेक्स्ट आता है आपका adding element using add method. तो अगर सेट में एक एलिमेंट को ऐड करना है तो आप ऐड फंक्शन का यूज या ऐड मेथड का यूज कर सकते हैं। तो हमारे पास ये कुछ सेट था जिसमें वैल्यू थी, अब इसमें क्या करना है, कुछ और नई वैल्यू ऐड करवाना है, तो हम क्या करते हैं यहाँ सेट डॉट ऐड फंक्शन का यूज करेंगे और उसके अंदर हम वैल्यू प्रोवाइड करते हैं। अगर हम इंटीजर है तो आप सिंपल सा नंबर लिख सकते हैं, और अगर स्ट्रिंग है तो डबल कोटेशन मार्क के अंदर आपको वो वैल्यू लिखना पड़ेगा। और इसके बाद जब आप इसको प्रिंट करवाएंगे तो इसका जो नया टाइप है या नया डेटा है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो इस तरह से आप यदि सेट के अंदर कोई भी नया एलिमेंट ऐड करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो ऐड फंक्शन है उसका यूज करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आता है removing element using remove method, यानी अगर सेट के एलिमेंट को क्या करना है, रिमूव करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे रिमूव मेथड का यूज करना पड़ेगा। तो रिमूव मेथड का यूज करके आप पर्टिकुलर जो वैल्यू है उसको आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। अब ये इंडेक्स के बेस पे काम करता है। जैसे आप देखेंगे हमारे पास एक सेट था और इस सेट में 1 2 5 3 4 ये लिखा हुआ है, और जब हम यहाँ सेट डॉट रिमूव 5 करते हैं तो ये 5 क्या वैल्यू नहीं है, ये क्या आपका इंडेक्स नंबर है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जब इसको आप प्रिंट करवाएंगे तो आप देखिए 1 2 3 4, ये 1 2 3 4 आपका यहाँ पे प्रिंट हुआ, लेकिन यहाँ पे 5 प्रिंट नहीं हो रहा है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पर्टिकुलर जो वैल्यू है उसको यहाँ से रिमूव करवा सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे आपका removing all element using clear, यानी आपको सेट के अंदर के पूरे डेटा को अगर रिमूव करना है तो उसके लिए यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो क्लियर मेथड है उसका यूज करना पड़ेगा। तो हम जैसे यहाँ पे क्या करते हैं, सेट को क्रिएट किए और सेट में कुछ वैल्यू है, एलिमेंट्स है, और जैसे हम इसको क्या करते हैं, क्लियर फंक्शन का यूज करते हैं और इसको प्रिंट करवाते हैं, तो हमें यहाँ पे क्या मिलता है, ब्लैंक सेट मिलता है या एम्प्टी सेट मिलता है। तो इस तरह से आप सेट के अंदर की पूरी वैल्यू को क्लियर कर सकते हैं। फिर आता है आपका यहाँ पे आइटरेटिंग ओवर अ सेट, यानी सेट की हर एलिमेंट पे हमें क्या करना है, आइटरेट करना है या जाना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फॉर लूप का यूज करना पड़ेगा। तो फॉर लूप का यूज करके हम यहाँ पे सेट के अंदर के हर एलिमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। अब इसमें आप कंडीशन भी दे सकते हैं, बहुत सारी कंडीशन होती है कि अगर वैल्यू इक्वल है तो प्रिंट ना हो, या यहाँ पे क्या है आपका लेस देन या ग्रेटर देन ऐसी कंडीशन देना है तो वो आप यहाँ पे फॉर लूप के अंदर दे सकते हैं। तो आइटरेटिंग में क्या करना पड़ेगा आपको, फॉर जो लूप है इसका यूज करना पड़ेगा। और इससे क्या है कि इस सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी को आप प्रिंट कर सकते हैं। तो ये था आपका जो python के Data Types बचे हुए थे, लिस्ट, आपका टपल, डिक्शनरी और सेट, तीनों Data Types को हमने देख लिया। इसके पहले हमने इंटीजर, स्ट्रिंग और लिस्ट इन डेटा टाइप को देखा था। तो यहाँ पे कुल मिला के आपको 6 डेटा टाइप मेन होते हैं और इनको दो अलग अलग कैटेगरी में डिफाइन किया गया जो हमने लास्ट टाइम आपको बताया है, म्यूटेबल और इम्यूटेबल। तो आज हमने जो भी डेटा टाइप्स देखा है उनको हम एज अ प्रैक्टिकल देख लेते हैं। और अगर आपने पहले वाले Data Types नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाके पहले का जो वीडियो है उसे देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पाईचार्म को ओपन करेंगे और इन सभी डेटा टाइप्स का प्रैक्टिकल देखेंगे। तो हम आते हैं अपने डेस्कटॉप पे, यहाँ पे हम करेंगे पाईचार्म को ओपन। तो यहाँ पे जो पाईचार्म की विंडो है वो हमारी ओपन हो चुकी है। अब इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो टपल डेटा टाइप है उसको देखना है। अभी इसमें जो मेन फाइल है वो रन होगी, तो हम इसको करते हैं यहाँ से चेंज करंट फाइल, और इसके बाद यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है उसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, टपल डेटा टाइप देखना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं टपल Data Types. अब टपल Data Types को कैसे क्रिएट करना है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं टपल, आप XYZ कुछ भी लिख सकते हैं, इक्वल टू, और यहाँ पे आपको इस ब्रैकेट्स का यूज करना है, पैरेंथेसिस का। अब आपको वैल्यू डिफाइन करना है, जैसे अपन 1 करते हैं कॉमा, फिर स्ट्रिंग वैल्यू के लिए डबल कोटेशन, इसके बाद अपन कॉमा करें, यहाँ पे कुछ पॉइंट की वैल्यू दे देते हैं, और इसके बाद हम एक और टपल क्रिएट करते हैं, तो कॉमा 1, और इसके बाद आप कुछ भी दे दें। तो ये हमारे जो टपल है वो क्रिएट हो गया। अब इसके बाद इसको प्रिंट करवाना है, तो प्रिंट के लिए सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, इसको डायरेक्ट प्रिंट करेंगे, प्रिंट लिखेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं टपल। ये हो गया। अब हमें रन करवाना है तो हम यहाँ पे तो हमने इस पर क्लिक किया तो आप देखेंगे इसका जो आउटपुट है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। ये आपका क्या हुआ, 1 हेलो 5.6 या जो भी वैल्यू एलिमेंट्स है वो सारे यहाँ पे प्रिंट हो गए। अब ये क्या है, यदि आप यहाँ पे देखते हैं टपल लिखा हुआ है, तो ये टपल लिखने से टपल नहीं हो जाता। हम इसको अगर हटा दें, टी ही लिखते हैं, इसको हमने क्या किया, यहाँ से रिमूव कर दिया। अब हम इसको रन करवाएं तो आप देखेंगे फिर से ये रन होगा। यानी आप उस वेरिएबल का नाम कुछ भी XYZ कुछ भी रख सकते हैं। तो ये सिर्फ आपका ये जो स्ट्रक्चर है इसको देख के समझता है कि आप किस टाइप का डेटा स्टोर करवा रहे हैं। अब पता करना है कि ये कौन सा टाइप है, तो आप देखेंगे यहाँ पे कॉमा करें सिंपल सा, और हम इसमें लिख देते हैं टाइप ऑफ टी। इसका हम टाइप देख लेते हैं और रन करवाएं। तो जैसे हम रन करवाते ये जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे मिली, और इसके बाद इसका यहाँ पे डेटा टाइप आ रहा है। तो डेटा टाइप यहाँ पे क्या आ रहा है, टपल आ रहा है। तो इस कंडीशन में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये ऑटोमेटिक स्ट्रक्चर को देख के या समझ के देख के यहाँ पे क्या करता है, समझता है कि कौन सा टाइप का डेटा स्टोर किया गया है। अब इसके बाद आता है कि इसी को अगर प्रिंट करवाना है तो आप यहाँ पे फॉर लूप का भी यूज कर सकते हैं। तो फॉर लूप का यूज कैसे करेंगे, जैसे हम इसको यहाँ से रिमूव कर दें, सिंपल सा आपको फॉर लिखना है, एक वेरिएबल लेना है, इन लगाना है और इसका जो नाम है वो दे देना है। और इसके बाद आप इसको प्रिंट करवाना है तो नीचे आप लिखेंगे प्रिंट, जो आपने नया वेरिएबल क्रिएट किया उसका आपको नाम दे देना है। ये सिंपल सा आप ऐसे फॉर लूप क्रिएट कर सकते हैं। और इसको आपको क्या करवाना है, यहाँ से रन करवाना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे एक एक करके सभी की वैल्यू प्रिंट हुआ। अभी आप जब डायरेक्ट प्रिंट करवाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, आप देख सकते हैं कि आपका पहले 1 प्रिंट हुआ, फिर हेलो हुआ, फिर 5.6, फिर उसके नीचे के जो टपल थे वो प्रिंट हो गए। तो एक एक करके ये क्या करता है, वैल्यू को प्रिंट करवाता है। अब आता है यहाँ पे, ये तो आपका एक तरह से मिक्स जो टपल है उसके तरह काम करता है। अगर आपको यहाँ पे पर्टिकुलर अलग अलग करना है तो जैसे आप यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे T1 कर लें, T1 equal to, अब पैरेंथेसिस के अंदर यदि अपन कॉमा करते हैं 2 3 4 5, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इंटीजर टाइप हो जाएगा। अपन अगर यहीं पे क्या करें, T2 equal to, फिर पैरेंथेसिस का यूज करें, अपन पॉइंट में वैल्यू दे देते हैं 2.5, उसके बाद 3.2, 6.4, तो ये आपका क्या होगा, फ्लोट होगा। इसके बाद इक्वल टू, अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, आपका स्ट्रिंग स्टोर करवा देते हैं। तो हम यहाँ पे क्या, यहाँ पे कॉमा करते हैं, विजय, और यहीं पे अपन कॉमा करके देव, तो ये आपका क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग टाइप हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे क्या होता है अपन और T4 ले लें, T4 equal to, फिर पैरेंथेसिस के अंदर अब आपको क्या करना है, इसके अंदर टपल क्रिएट करना है। तो जैसे अपन 1 करते हैं कॉमा 2, इसके बाद कॉमा करें, अब इसके बाद हम यहाँ पे कुछ कैरेक्टर ले लेते हैं, फिर कॉमा करते हैं। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, एक और टपल बनाना है, तो हम यहाँ पे कॉमा करते हैं और एक और टपल बना देते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे अलग अलग टाइप से आप इनको क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे ये पहला वाला आपका है, तो फर्स्ट वाला ये आपका कौन सा हो जाएगा, इसी बोलेंगे मिक्स्ड। यहाँ पे क्या बोला जाएगा इसको, मिक्स्ड डेटा टाइप। ऐसे अगर अपन यहाँ पे आते हैं तो इसको बोला जाएगा इंटीजर डेटा टाइप, इंटीजर और डेटा टाइप। नेक्स्ट आप आएंगे तो इसको बोलेंगे फ्लोट, फ्लोट डेटा टाइप। फिर आता है तो ये आपका हो जाएगा स्ट्रिंग, स्ट्रिंग डेटा टाइप। और जो आपका लास्ट वाला है ये आपका हो जाएगा नेस्टेड, इसको नेस्टेड टपल बोलेंगे, या अपन यहाँ पे बोल सकते हैं नेस्टेड डेटा टाइप्स। तो आप देखेंगे यहाँ पे अलग अलग तरह से जो टपल्स हैं उनको आप क्रिएट कर सकते हैं। अब इसको प्रिंट करवाना है तो आप सिंपल सा क्या करेंगे, यहाँ पे हम फॉर की जगह प्रिंट का यूज कर लेते हैं, प्रिंट। इसके बाद हमें जैसे टी को करवाना है, कॉमा और T1 कर लेते हैं, फिर T2, इसके बाद हमारा T3, T4, यहाँ पे हमारे पास चार है, इन चारों को हमने प्रिंट लिख दिया। अब इसके बाद हम यहाँ पे रन करवा लेते हैं। तो जैसे हम इसको रन करवाते हैं तो इसका जो आउटपुट है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक पहले वाले का आउटपुट आ गया, T1 T का आया, टी मिक्स डेटा टाइप था। इसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड मिला इंटीजर, फिर फ्लोट, फिर स्ट्रिंग, और आगे आप आएंगे तो ये आपको मिल जाएगा नेस्टेड। इस तरह से आप क्या है अलग अलग टाइप से टपल को क्रिएट कर सकते हैं।
फिर इसके बाद आता है इसको एक्सेस करने का। तो एक्सेस करने का यहाँ पे क्या होता है कि आप जो डायरेक्ट इंडेक्स नंबर है उसके बेस पे भी एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे अपन क्या करें, इसको रिमूव कर दें, इसको क्या करें, रिमूव कर दें। अब ये आपकी वैल्यू लिखी हुई है, तो हमने लास्ट टाइम देखा कि आप इस पूरे को एक साथ प्रिंट करवा सकते हैं, लेकिन हम इसमें पर्टिकुलर वैल्यू को प्रिंट करवाना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट, इसके बाद ब्रैकेट्स, अब यहाँ पे इसका टी और टी ऑफ इंडेक्स नंबर, तो आप क्या है 0 इंडेक्स पे जो वैल्यू है उसको प्रिंट करवाना है। ऐसे हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इसी को कॉपी कर लें, नीचे यहाँ पे पेस्ट करते हैं 1 2 3 4, तो अपन इसको करते हैं 4 टाइम, इसको अपन करें 1, यहाँ पे 2, then यहाँ पे 3, अलग अलग इंडेक्स नंबर है। अब इसको हम रन करवाते हैं, तो आप देखेंगे इंडेक्स नंबर पे जो वैल्यू है 0 इंडेक्स पे कौन सी है, 1 2, 1 पे आपको हेलो, 2 पे आपको 5.6 और 3 पे आपको ये जो टपल है वो मिल जाएगा। तो इस तरह से तीनों को आप अलग अलग प्रिंट करवा सकते हैं। अब यहाँ पे आता है कि जो टपल के अंदर टपल है यानी नेस्टेड टपल है, उसकी वैल्यू को प्रिंट करवाना है, एक्सेस करना है, वो कैसे होगा। तो उसको एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जैसे हम इसमें 1 को प्रिंट करवाना चाहते हैं तो 1 हमारा कहाँ पे आता है, 3 पे। तो ये 3 के अंदर हमें एक और ब्रैकेट यूज करना है 0। अब इससे क्या होगा, 3 जो थर्ड एलिमेंट है, थर्ड के अंदर जो 0 इंडेक्स नंबर पे वैल्यू होगी वो यहाँ पे प्रिंट होगी। हम इसको रन करवाएं तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, ये आप लास्ट में देख सकते हैं, आपको यहाँ पे क्या मिला, 1 मिला। ये 0 इंडेक्स पे 1 लिखा हुआ है। अगर आप यहाँ पे क्या करते हैं, 1 करते हैं और फिर रन करवाते हैं, तो अब यहाँ पे हाई मिलना चाहिए, तो आप देखेंगे आपको आउटपुट हाई मिलता है। तो इस तरह से आपके टपल के अंदर जो टपल होता है उसके डेटा को भी पर्टिकुलर एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है, इसमें रीअसाइन यहाँ पे जो वैल्यू है वो यहाँ पे नहीं होती है, यानी किसी भी वैल्यू का यदि आपको चेंज करना है वो नहीं होगा। कैसे, जैसे हम इनको रिमूव करें। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे चाहते हैं कि जो t of 0 की वैल्यू है वो यहाँ पे चेंज होके क्या हो जाए, 3 हो जाए। 0 पे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे आपका 1 लिखा हुआ है, और हम इसको चेंज करवा के यहाँ पे 3 करना चाहते हैं। अब जैसे हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे रन करवाएंगे, आप देखेंगे आपको एरर मिलता है।
आप देखें एरर क्या मिल रहा है, tuple object does not support item assignment, यानी आप किसी भी पर्टिकुलर आइटम को यहाँ पे असाइन नहीं कर सकते। ये क्या है, आप टपल के आइटम को असाइन नहीं कर सकते, लेकिन यदि आप टपल को चाहो तो इस पूरे डेटा को यहाँ पे रीअसाइन कर सकते हैं। तो जैसे आपके यहाँ पे चेंज नहीं हो रहा है तो हम क्या करें, सेम टी इक्वल टू, पहले अपन यहाँ पे प्रिंट करवाते हैं। ये जो प्रिंट है ये हम दे देते हैं टी के लिए। पहले हम इस टी को प्रिंट करवाएंगे और इसके बाद हम यहाँ पे टी को रीअसाइन करते हैं। टी इक्वल टू ब्रैकेट्स के अंदर कुछ नंबर ले लेते हैं और इसके बाद फिर से हम इसको प्रिंट करते हैं, प्रिंट ऑफ टी। अब इसको आप रन करवाओ तो आप देखेंगे फर्स्ट वाला जो प्रिंट हुआ उसमें आपका जो मिक्स डेटा टाइप है वो प्रिंट हो रहा है, और सेकंड वाला जो हमने प्रिंट करवाया तो हमने जो वैल्यू को रीअसाइन किया है वो रीअसाइन की गई वैल्यू यहाँ पे प्रिंट होती है। तो यानी आप टपल के अंदर पर्टिकुलर एलिमेंट को चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो पूरे टपल की वैल्यू को यहाँ पे रीअसाइन कर सकते हैं। इसके बाद आता है इसमें डिलीट करने का। तो डिलीट करने में भी यहाँ पे क्या होता है कि आप इसमें पर्टिकुलर आइटम को डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन यदि आप पूरे टपल को डिलीट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। जैसे सिंपल से हम क्या करें, और इसमें अपन नेक्स्ट वाले पे आते हैं, यहाँ पे हम चलाते हैं डेल, और डेल में अपन क्या करें, टपल टी ऑफ 0, यानी टी ऑफ 0 की वैल्यू उसको हमें डिलीट करना है, और फिर हम यहाँ पे प्रिंट ऑफ टी, पूरे टी को प्रिंट करवाना है। हम इसको यहाँ से क्या करते हैं, रन करवाते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे एरर आ रहा है। एरर क्या आ रहा है, tuple object does not support item deletion, यानी आप टपल के आइटम को डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो टपल का आइटम तो डिलीट नहीं होगा, लेकिन हम डायरेक्ट टपल को ही डिलीट कर दें और इसके बाद यहाँ पे प्रिंट करवाएं तो print T name T is not defined, यानी ये टी यहाँ पे डिफाइन नहीं है क्योंकि आप डिलीट कर रहे हैं। आप इसको हटा दें। अब इसके बाद रन करवाएं। जैसे आप इसको रन करवाते हैं तो आप यहाँ पे देखिए पहले क्या हुआ, मिक्स डेटा टाइप प्रिंट हुआ, इसके बाद आप इसको प्रिंट करवा रहे टी को, टी की वैल्यू प्रिंट हुई, और इसके बाद आप इसको डिलीट कर रहे हैं तो आप डिलीट हो जाता है। तो इस तरह से आप पूरे टपल को यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं, लेकिन आप पर्टिकुलर किसी टपल के एलिमेंट को डिलीट नहीं कर सकते हैं। अब इसमें टपल में आता है आपका इसकी लेंथ चेक करने का, कि इसकी जो लेंथ है वो कैसे अपन निकालेंगे। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपल सा जो एलियन फंक्शन है उसका यूज करना है। हम इस फिलहाल डिलीट को यहाँ से हटा देते हैं।
डिलीट हटाने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, LEN इस फंक्शन का यूज करेंगे और इसके बाद इसमें टपल का जो नाम है वो पास करते हैं। फिलहाल इसको यहाँ से रिमूव करें और इसमें अपन रन करवाते हैं। तो इसमें कितने एलिमेंट है, 1 2 3 4। हमें आउटपुट कितना मिल रहा है यहाँ पे, 4 मिल रहा है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो टपल के एलिमेंट्स हैं उनकी जो लेंथ है वो आप फाइंड कर सकते हैं। इसी के साथ ही यहाँ पे आता है कि आपको क्या करना है, दो टपल है उनको आपस में जोड़ना है, कॉन्केटनेट करना है। तो वो आप कैसे करेंगे, तो कॉन्केटनेट करने के लिए आपको यहाँ पे सिंपल सा क्या है, प्लस का सिंबल यूज करना है। फिर आपको यहाँ पे वैल्यू देना है। जैसे अपन यहाँ पे क्या करें और 30 कॉमा कुछ स्ट्रिंग की वैल्यू दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पे कॉमा करें, एक टपल दे देते हैं और इसके बाद यहाँ पे अपन टी को प्रिंट करवाते हैं। इसको बोला जाता है टपल कॉन्केटनेशन, यानी दो टपल को आप आपस में जोड़ सकते हैं। अब आपके पास दो टपल हैं, दो से ज़्यादा हैं, उनको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फिलहाल इसको रन करवाएं तो आप देखें जैसे आप इसको रन करवाते हैं तो इसका आउटपुट कुछ आपको ऐसा दिखाई देता है। यानी यहाँ पे तो दोनों अलग अलग थे, लेकिन जैसे आप कॉन्केटनेट सिंबल का यूज करते हैं तो आपको यहाँ पे दोनों एक साथ मिल जाते हैं। फिर यहाँ पे टपल में ही आता है नेक्स्ट टपल रिपीटिशन, यानी टपल की किसी एक वैल्यू को बार बार रिपीट करना है, वो भी आप कर सकते हैं। सिंपल सा हम इसको लास्ट में रिमूव करें, आपको एस्ट्रिक सिंबल का यूज करना है। अब कितने टाइम आपको इसको रिपीट करवाना है, तो हम जैसे यहाँ पे 3 करते हैं, तो इस वैल्यू को हमें 3 टाइम रिपीट करवाना है। यहाँ पे रन करवाएं तो आप देखें जैसे रन करवाते हैं तो इसमें आपको जो वैल्यू वो 3 टाइम मिलेगी। जैसे 1, फिर आपको 1 और 1, ये 3 टाइम, 2 आपको 3 टाइम, 3 आपको 3 टाइम, 4 आपको 4 टाइम। तो जो भी वैल्यू होगी वो यहाँ पे क्या मिलेगी आपको, 3 टाइम्स हो जाएगी। हम अगर इसको 2 टाइम्स कर दें और इसके बाद इसको रन करवाएं तो आप देखेंगे ये वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, 2 टाइम्स रिपीट होगी। तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं, टपल के जो एलिमेंट्स हैं उनको यहाँ पे रिपीट कर सकते हैं। और टपल के लिए लास्ट आता है आपका आइटरेटिंग, यानी पर्टिकुलर एक एक एलिमेंट पे जाके आपको यहाँ पे टपल के एलिमेंट्स को एक्सेस करना है। तो ये आप लास्ट में हम देख चुके हैं। वैसे इसमें आप सिंपल से क्या करते हैं, प्रिंट का यूज, आपका फॉर लूप यूज करना है। तो हम जैसे आप फॉर यूज करें, आई इन टी, अब इसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट का यूज करते हैं। प्रिंट में हम यहाँ पे प्रिंट करवाएंगे आई को। तो इस कंडीशन में क्या होगा, आइटरेटिंग में एक एक एलिमेंट यहाँ पे प्रिंट होगा। रन करवाएं तो आप देखेंगे यहाँ पे पहले 1 आता है, फिर 2, फिर 3, फिर 4, ये आपका आइटरेटिंग में आ रहा है। लेकिन यदि आप यहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट करवाते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं प्रिंट ऑफ टी और फिर इसको हम यहाँ से क्या करें, रन करें, तो आप देखें डायरेक्ट प्रिंट करवाते हैं तो कुछ आपको ऐसा दिखाई देता है, और यदि आप आइटरेटिंग फॉर लूप का यूज करके प्रिंट करवाते हैं तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो इसे बोला जाता है टपल आइटरेटिंग। अब टपल के बाद यहाँ पे नेक्स्ट डेटा टाइप आता है आपका डिक्शनरी। तो डिक्शनरी में यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले डिक्शनरी हमें क्रिएट करना पड़ेगा, और जैसा कि हमने बताया कि डिक्शनरी में क्या होता है, की और वैल्यू का पेयर्स होता है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसको रिमूव करवाएं। टपल के बाद आपका आता है यहाँ पे dictionary data type. Dictionary data type. अब यहाँ पे अपन कोई वेरिएबल लेंगे DICT, या आप D भी ले सकते हैं। इसके बाद आपके यहाँ पे करली ब्रेसेस यूज करना है। अब यहाँ पे आपको पेयर्स बनाना है, जैसे 1 1 पे हम क्रिएट करते हैं, मान के चलो H, इसके बाद कॉमा, फिर हम करते हैं यहाँ पे 5, यहाँ पे हम क्या करें 5 करें, कॉलन साइन इसमें करवाते हैं E, इसके बाद कॉमा, 5 के बाद हम ले लेते हैं यहाँ पे 7, कॉलन साइन 7 में हम स्टोर करवाते हैं L को, इसके बाद कॉमा करें, तो 7 के बाद हम 8 लेते हैं, 8 में हम स्टोर करवाते हैं नेक्स्ट L को, और इसके बाद कॉमा करें, लास्ट में अपन लेते हैं 9, और 9 में स्टोर करवाते हैं O को। तो ये एक तरह से हम हेलो को स्टोर करवा रहे हैं। अब इसको प्रिंट करवाना है, तो प्रिंट हम यहाँ पे डायरेक्ट भी कर सकते हैं या पर्टिकुलर इसमें जो की वैल्यू है, यहाँ पे जो 1 5 7 8 9 इसको की बोला जाता है, और यहाँ पे जो हमने डबल कोटेशन के अंदर लिखा है इसको बोलते हैं वैल्यू। अब यहाँ पे हम इसको प्रिंट करवाएं, प्रिंट। अब इसमें क्या करना है, मान के चले DICT यहाँ पे ब्रैकेट्स यूज करेंगे और हमें प्रिंट करवाना है 5 को। 5 की में जो वैल्यू होगी वो प्रिंट होगी। रन करवाएं इसको, तो 5 में कौन सी वैल्यू है, यहाँ पे ई प्रिंट हो रही है। आप चेक कर सकते हैं 5 में क्या है, ई लिखा हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे 9 अगर प्रिंट करवाएं, रन करवाते हैं, तो 9 में क्या आ रहा है, ओ आ रहा है। आप चेक करेंगे 9 में क्या लिखा हुआ है, ओ लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप डिक्शनरी के अंदर पर्टिकुलर एलिमेंट को और जो प्रिंट करना है या डिस्प्ले करना है वो आप कर सकते हैं। साथ ही आप क्या करेंगे कि जैसे हमें इसको पूरा प्रिंट करवाना है तो हम यहाँ पे इसमें इंडेक्स नंबर नहीं देंगे, डायरेक्ट हम इसको रन करवाते हैं। तो आप देखेंगे इसमें डिक्शनरी के अंदर पूरे जितने भी एलिमेंट है वो सारे यहाँ पे प्रिंट हो जाते हैं। आपको इसका टाइप भी निकालना है तो यहीं पे आप कॉमा करेंगे और कॉमा करने के बाद आपको लिखना है टाइप ऑफ DICT और इसके बाद आपको इसको रन करवाना है। तो आप देखेंगे पहले आपकी वैल्यू आ गई, फिर इसका जो टाइप है वो आ रहा है। टाइप यहाँ पे क्या आ रहा है, DICT यानी डिक्शनरी। तो इस तरह से आपका इसका टाइप भी निकाल सकते हैं। तो ये था आपका डिक्शनरी को क्रिएट करना और उसकी वैल्यू को एक्सेस करना, साथ ही हमने देखा उसका टाइप निकालना। अब आता है कि अगर डिक्शनरी की वैल्यू को यहाँ पे चेंज करना है, वो चेंज कैसे होगी। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, जैसे हम यहाँ पे 5 नंबर की वैल्यू इसको चेंज करवाना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे लिखना क्या है, एंटर करें, हम लिखेंगे DICT of 5 number की जो वैल्यू है, इस 5 नंबर की वैल्यू में हम क्या करेंगे, इक्वल करेंगे और इसमें हम स्टोर करवा देंगे ई की जगह सेव करवा देंगे और इसके बाद हम यहाँ पे डिक्शनरी को प्रिंट करवा देते हैं। रन करवाएं, जैसे हम रन करवाते हैं तो आप चेक कर सकते हैं 5 नंबर पे क्या लिखा हुआ था, ई, और यहाँ पे आउटपुट में क्या आ रहा है आपका, देव आ रहा है। तो इस तरह से आप पर्टिकुलर इंडेक्स पे जाके और डिक्शनरी में जो एलिमेंट है उनको चेंज कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि अगर की को चेंज, अभी तो हमने वैल्यू को चेंज किया, अब अगर की को चेंज करना है वो भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो मान के चलो यहाँ पे हम जो चेंज करना है, जैसे 5 की जगह हमें करना है 4 और यहाँ पे हम लिखेंगे, इसको हटा दें, DICT dot pop. Pop function के अंदर आपको इसको ओपन करना है। अब इसमें आपको पास करना है किसको, हमें 5 को हटाना है और 5 को हटा के हमें क्या करना है, 4 करना है। तो कुछ आप ऐसा लिखेंगे आपको जिसको ऐड करना है उसको आप पहले लिखेंगे और इसके बाद जिसको हटाना है उसको आप यहाँ पे बाद में लिखेंगे पॉप फंक्शन के अंदर। तो 5 की जगह हम क्या कर रहे हैं, 4 कर रहे हैं। अब इसको हम यहाँ पे क्या करवाते हैं, रन करवाएं तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको 1 मिलेगा, 7 8 9, इसके बाद आपको 4 मिल रहा है, 5 आपको नहीं मिलेगा। तो आप डिक्शनरी के अंदर वैल्यू को भी चेंज कर सकते हैं और अगर चाहें की को चेंज करना तो वो भी आप कर सकते हैं। अब आता है कि अगर नए एलिमेंट को ऐड करना है वो भी आप कर सकते हैं। हमारे पास जैसे यहाँ पे 5 नंबर पे क्या था, ई है, और हम यहाँ पे एक नया नाम ऐड करवाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे चलो 4 नंबर ही रखते हैं और 4 नंबर में हम यहाँ पे इसको हटा दें। हटाने के बाद जो भी वैल्यू देना है, जैसे हम यहाँ पे देव ऐड करवाना चाहते हैं। अब इसको हम रन करवाएं तो आप देखिए 1 में H, 5 में E, 7 में L, 8 में L, 9 में 0 और 4 में देव। तो इस तरह से आप एक नए एलिमेंट को की के साथ में ऐड भी कर सकते हैं। अब ऐड करने के बाद आता है डिक्शनरी के एलिमेंट को डिलीट करने की बारी। तो डिक्शनरी के एलिमेंट को डिलीट कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, डेल फंक्शन का यूज करना है। तो हम यहाँ पे क्या करें, जैसे इसको प्रिंट करवा लेते हैं, फिर हम यहाँ पे लिखते हैं डेल, इसके बाद आपको इसका नाम देना है DICT और इसके बाद ब्रैकेट। अब आप किसको डिलीट करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे 1 को डिलीट करना चाहते हैं और इसके बाद हम इसको फिर से प्रिंट करवाते हैं, प्रिंट DICT। अब हम इसको क्या करेंगे, रन करवाएंगे। जैसे रन करवाते हैं तो आप देखेंगे पहले वाले में तो आपको यहाँ पे 1 प्रिंट हो रहा है, लेकिन सेकेंड मैसेज पे आपको 1 यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो आप पर्टिकुलर की का यूज करके यहाँ पे उस एलिमेंट को डिलीट कर सकते हैं। अब डिलीट कर, ये हुआ आपका डिक्शनरी। तो डिक्शनरी डेटा टाइप हमने देखा कि कैसे हम आइटम को एक्सेस कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं या उसको अपडेट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने डिक्शनरी डेटा टाइप के अंदर समझी। अब इसमें लास्ट आता है हमारा सेट डेटा टाइप। तो सेट डेटा टाइप में सबसे पहले हम देखेंगे सेट डेटा टाइप को क्रिएट कैसे करते हैं। तो हम यहाँ पे इसको रिमूव करें हेडिंग को, इसको करते हैं सेट डेटा टाइप और इन सभी को हम यहाँ से हटा देते हैं। अब हटाने के बाद सबसे पहले क्रिएट करना है, तो हम यहाँ पे वेरिएबल का नेम जैसे सेट दे दें या सेट 1 भी आप कर सकते हैं या XYZ जो भी करना है, तो हम सेट 1 कर देते हैं। चलो अब इसमें क्या करें, सबसे पहले हम स्ट्रिंग वैल्यू ले लेते हैं, जैसे रमेश, इसके बाद हमने एग्जाम्पल में देखा था सुरेश, फिर इसके बाद कॉमा कमलेश।
ये आपका स्ट्रिंग टाइप हो गया। और इसके बाद आपको इसको प्रिंट करवाना है, तो सिंपल से अपन क्या करते हैं, प्रिंट, इसमें अपन लिखते हैं सेट 1 और फिर हम इसको यहाँ से क्या करेंगे, रन करवाएंगे। तो आप देखेंगे सेट 1 के अंदर जितनी वैल्यू वो प्रिंट हो गई। दूसरा तरीका क्या है, आप इसमें फॉर लूप का यूज कर सकते हैं। हम यहाँ पे क्या करें, एंटर करें, फॉर का यूज करें, फॉर I in set 1 और इसके बाद एंटर करें, प्रिंट सेट 1 की जगह हम इसको प्रिंट करवाएंगे आई को। तो आप इसमें फॉर लूप का यूज कर सकते हैं। तो ये क्या एक आइटरेटिंग का काम करेगा और इसके बाद इसको आपको रन करवाना है। तो जैसे आप रन करवाते हैं, सुरेश, रमेश, कमलेश, ये तीनों आपके प्रिंट हो गए। अब इनकी जगह आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे नंबर का भी यूज कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक बनाते हैं set two equal to curly braces, इसमें अपन दे देते हैं 10, 20, 30, 40। अब इसको अपन यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट करते हैं, प्रिंट सेट 2, और आप यहाँ पे क्या करें, रन करवाएं। तो आप देखेंगे जो सेट 2 है वो आपको यहाँ पे प्रिंट हो जाता है। तो इस तरह से आप क्या है, इंटीजर को भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसको लूप में प्रिंट करना है तो वो भी आप करेंगे। हम यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे, फॉर और जे इन, और इसके बाद हम करते हैं यहाँ पे सेट 2, और इसके बाद हम यहाँ पे एंटर, then set 2 की जगह हम यहाँ पे प्रिंट करवाते हैं जे को, और इसके बाद हम यहाँ पे क्या करें, इसको रन करवाएं। तो आप देखेंगे यहाँ पे सेट 2 की जो वैल्यू है उसको भी यहाँ पे आइटरेट आप कर सकते हैं। तो ये हुआ आपको सेट को क्रिएट करने का। अब यहाँ पे आप अलग अलग टाइप से क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे अपन ने यहाँ पे क्रिएट किया स्ट्रिंग टाइप का, अब हम क्या करें, यहाँ पे प्रिंट सेट की जगह सेट 2, और सेट 2 में हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको रिमूव करें। यहाँ पे हम ट्राई करते हैं सेट ब्रैकेट ओपन, इसमें अपन लिख देते हैं हेलो, और इतना लिखने के बाद हम यहाँ पे सेट 2 को प्रिंट करवाएंगे। ठीक है, रन करवाएं। आप देखिए यहाँ पे कमलेश, रमेश, सुरेश, ये आपकी फर्स्ट वाली पहले स्टोर था, और इसके बाद आपने सेट 2 में क्या स्टोर करवाया, हेलो। तो आप देखिए यहाँ पे HEO। अब ये क्या कर रहा है आपका, जो डुप्लीकेट एलिमेंट है उसको यहाँ पे स्टोर नहीं करवाता है। जैसे हेलो में एल क्या है, डबल लिखा हुआ है, तो ये आपको डबल यहाँ पे प्रिंट नहीं करेगा। हम इसको डायरेक्ट अगर प्रिंट करते हैं, इसको रिमूव कर दें, और इसके बाद हम इसको करते हैं सेट टू को आए और रन करवाएं। तो आप देखिए सेट टू आपका प्रिंट हुआ है, जिसमें आपको एल यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इस तरह से आप सेट को अपडेट कर सकते हैं। हम इसको भी यहाँ से रिमूव करें। अब इसको अपन डायरेक्ट यहाँ पे प्रिंट करवाते हैं। तो ये आपका सेट जो है, ये आपका पहला तरीका तो ये हुआ कि आप करली ब्रेसेस के अंदर इसको क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा तरीका हुआ कि आप सेट फंक्शन का यूज करके उसके अंदर वैल्यू को स्टोर करवा सकते हैं। तीसरा यहाँ पे आता है आपका कि आप पर्टिकुलर जो ब्रैकेट्स होते हैं उनका यूज कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्या करें, एंटर करें और सेट 3 इक्वल टू, इसमें अपन सेट फंक्शन का यूज करेंगे। सेट फंक्शन, इसके बाद ब्रैकेट ओपन करें, ब्रैकेट्स लगाएं। अब इसके अंदर हम अलग अलग वैल्यू स्टोर करवा सकते हैं, जैसे 10, 50, 60, 40, ये हमने कुछ कर दिया। और इसके बाद हम इसको सेट 3 को प्रिंट करवाते हैं, रन करवाएं तो आप देखेंगे इस तरह से भी आप वैल्यू को स्टोर करवा सकते हैं। तो इन सभी में क्या हो रहा है, आपको सेट डिफाइन करना पड़ रहा है। अपन इसके अलावा भी कुछ तरीके हैं, अपन इसकी जगह ब्रैकेट्स की जगह क्या यूज कर सकते हैं, पैरेंथेसिस। लास्ट में भी अपन करें और इसको अपन यहाँ पे क्या करते हैं, रन करवाते हैं। तो आप देखेंगे इस तरह से भी आप स्टोर करवा सकते हैं। साथ ही आपको एम्प्टी करवाना है, जैसे हम इसको रिमूव करें, इसके अंदर का डेटा हम क्या करते हैं, रिमूव करवाते हैं और फिर इसको रन करवाते हैं। तो ये आपका एम्प्टी सेट भी आप क्रिएट कर सकते हैं। ये अलग अलग टाइप से जो सेट है उसको आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब इसमें हमने देख लिया डुप्लीकेट का। यदि आप वैल्यू लिखते हैं, जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है आपका हेलो रिपीट हो रहा है, तो जब आप यहाँ पे क्या करते हैं, प्रिंट करवाते हैं, जैसे आप यहाँ पे क्या करें, सेट 2 को प्रिंट करवाएं और रन करवाएं, तो आप देखेंगे इसमें क्या हो रहा है, जो डुप्लीकेट एलिमेंट है उसको सेट क्या करता है, रिमूव करता है। तो कई बार आपके पास ऐसी कंडीशन आती है जिसमें आपको डुप्लीकेट एलिमेंट को स्टोर नहीं करवाना है या डुप्लीकेट जो एलिमेंट्स है उनको चेक करना है, तो उस कंडीशन में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। फिर आता है कि हमें क्या करना है, जो सेट के एलिमेंट्स हैं उनको चेंज करना है। तो उसमें यदि आप क्या करते हो, इंडेक्स नंबर का यूज करके चेंज करते हो, वो चेंज नहीं होगा। जैसे हम इन सबको यहाँ से क्या करें, रिमूव करवाएं, फर्स्ट पे आते हैं और हम क्या करते हैं, यहाँ पे ट्राई करते हैं सेट ऑफ 1, इसमें जो वैल्यू लिखी हुई है वे आपका चेंज हो जाए। और चेंज करने के बाद हम इसको क्या करते हैं, पहले इसको मेन को प्रिंट कर लेते हैं प्रिंट सेट वन, और इसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, फिर से इसको प्रिंट करवाते हैं, प्रिंट सेट वन। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं। हम इसको रन करवाएं, तो जैसे रन करवाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे एरर आता है। क्या आ रहा है, type object does not support item assignment, यानी आप इसके आइटम को असाइन नहीं कर सकते, यानी रीअसाइन यहाँ पे नहीं होता है। अब इसमें अगर रीअसाइन नहीं होगा तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ऐड करके देख सकते हैं, नए एलिमेंट को ऐड करेंगे। तो कैसे ऐड करेंगे, इसके लिए जो ऐड फंक्शन है उसका यूज करना पड़ेगा। तो हम क्या करें, जैसे सेट वन है तो set one dot add, और इसके बाद इसके आगे का हम रिमूव करें, ब्रैकेट्स ओपन करें और क्लोज करें। तो हम क्या कर रहे हैं, सेट के अंदर वैल्यू को स्टोर करवा रहे हैं। अब ये सेट वन इंडेक्स नंबर आपको यहाँ से हटाना पड़ेगा, इसका डायरेक्ट नाम देंगे। तो सेट वन में हम क्या कर रहे हैं, देव को स्टोर करवा रहे हैं। तो पहला जो है इसमें आपको सिर्फ 3 नाम प्रिंट होना चाहिए, और जब अपन नेक्स्ट टाइम प्रिंट करें तो इसमें क्या है, देव भी प्रिंट, यानी 4 एलिमेंट आना चाहिए, 4 एलिमेंट। रन करवाएं तो आप देखेंगे फर्स्ट वाले पे सिर्फ 3 एलिमेंट है और सेकेंड वाले पे आपको 4 एलिमेंट मिल रहे हैं। तो इस तरह से आप एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड फंक्शन का या मेथड का यूज करना पड़ेगा। साथ ही यहाँ पे क्या आता है, रिमूव का। तो रिमूव करने के लिए भी आप पर्टिकुलर एलिमेंट को रिमूव नहीं कर सकते, उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, रिमूव फंक्शन का यूज करना है। तो जैसे हम यहाँ पे क्या करें, ऐड की जगह रिमूव का यूज करें, रिमूव, और इसके बाद यहाँ पे नाम देना है, किसको रिमूव करना चाहते हैं, हम चाहते हैं सुरेश को, सुरेश को रिमूव करना है, और इसके बाद हम रन करवाएं। तो आप देखेंगे फर्स्ट वाले पे यहाँ पे आपको तीनों नाम मिल रहे हैं, सुरेश, कमलेश, रमेश, लेकिन सेकेंड वाले पे सिर्फ कमलेश और रमेश मिल रहा है, सुरेश नहीं मिल रहा है। तो आप पर्टिकुलर एलिमेंट को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो रिमूव फंक्शन है इसका यूज करना पड़ेगा। अब आता है कि अगर आपको पूरे एलिमेंट्स को रिमूव क्लियर करना है तो वो आप कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी यहाँ पे क्या होता है, एक क्लियर फंक्शन होता है, वो वर्क करता है। तो हम रिमूव की जगह यहाँ पे क्या लिखते हैं, क्लियर लिखते हैं, CLEAR clear, और इसके अंदर का डेटा हटा देते हैं। तो आपको क्या करना है, set one dot clear function, और इसके बाद आपको रन करवाना है। तो आप देखेंगे पहली बार आपको पूरा डेटा प्रिंट हो, लेकिन सेकेंड टाइम आपको क्या है, यहाँ पे एम्प्टी सेट प्रिंट होता है। तो इस तरह से आप जो python के Data Types हैं उनका यूज कर सकते हैं, उनको असाइन कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, और साथ ही क्या होता है कि उनको आप जो वैल्यू है उनमें उसको ऐड करवा सकते हैं। लेकिन सभी में क्या होता है कि उनको ऐड करने का, डिलीट करने का अलग अलग तरीका होता है, अलग अलग वे होता है जिनका आप यूज कर सकते हैं। तो आज की क्लास में हमने जितने भी डेटा टाइप्स बचे हुए थे उन सभी को कंप्लीट किया है। नेक्स्ट क्लास में python का जो नेक्स्ट टॉपिक है उस पर अपन यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। और आप लोगों ने यदि पहले के डेटा टाइप्स नहीं देखा है तो चैनल पे जाके जो पहले वाली वीडियो है उसको आप देख सकते हैं।